स्वागत है आप सभी लोगों का भारतीय इतिहास के ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों के सुपरफास्ट रिवीजन के लिए जो आपकी परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं। इस लेक्चर में हम लोग बहुविकल्पी प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने अपने प्रश्नों को जहां पर छोड़ा था, चलिए आज उसी के आगे स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का अपना पहला प्रश्न। तो टोटल 16 नंबर का प्रश्न और आज का हमारा पहला जो प्रश्न है वो प्रश्न है आदि वराह की उपाधि किसने धारण किया था। तो आदि वराह की उपाधि किसने धारण किया था ये आपको बताना है। यहाँ पर हम प्रश्न ही पढ़ेंगे, विकल्प नहीं पढ़ेंगे। विकल्प आप पढ़ के आपको पाँच सेकंड का समय होगा, उस पाँच सेकंड में आपको आंसर बताना है, उसके बाद हम आंसर बताएंगे। तो पहला प्रश्न है आदि वराह की उपाधि किसने धारण किया था। ये पांचों विकल्प आप देख लीजिए। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, आदि वराह की उपाधि मिहिर भोज ने धारण किया था। मिहिर भोज ने आदि वराह की उपाधि धारण किया था, इस चीज़ को आप जानकारी में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं सत्रह नंबर के प्रश्न पर। सोमपुर महाविहार का निर्माण किसने क्या कराया था? तो ये महाविहार जो होता है ये बौद्ध धर्म से संबंधित होता है। तो सोमपुर महाविहार का निर्माण किसने कराया था ये आपको बताना है और आपके पास चार विकल्प हैं। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, धर्मपाल। राजा धर्मपाल ने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने 18 नंबर के प्रश्न पर। राय पिथौरा किस शासक को कहा जाता है? ये एक उपाधि है, उपाधि का नाम है राय पिथौरा। ये किस शासक को कहा जाता है आपको बताना है और आपके पास चार विकल्प हैं। तो अठारह नंबर, अठारहवें नंबर का जो प्रश्न है उसका सही आंसर रहेगा पृथ्वीराज चौहान। पृथ्वीराज चौहान को राय पिथौरा की उपाधि दी जाती है, इस चीज़ को भी आप जानते रहिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने 19 नंबर के प्रश्न पर। हमारा जो 19 नंबर का प्रश्न है उसमें लिखा गया है दिल्ली की स्थापना किसने की थी, यानी कि दिल्ली जो वर्तमान समय में भारत की राजधानी है उसकी स्थापना किसने किया था ये आपको बताना है। तो चारों विकल्पों को ध्यान से देख लीजिए। इसमें सही आंसर रहेगा तोमरों ने। तो तोमरों के द्वारा दिल्ली की स्थापना की गई थी, ये आपका सही विकल्प रहेगा। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं 20 नंबर के प्रश्न पर। एलोरा के गुहा मंदिरों का संबंध किससे है? तो एलोरा के जो गुहा मंदिर हैं, ये एलोरा आपके महाराष्ट्र में हैं, इसके जो गुहा मंदिर हैं इसका संबंध किससे है? ये चार आपके पास विकल्प हैं। तो इसमें सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, हिंदू, बौद्ध और जैन, इन तीनों धर्मों से संबंधित है एलोरा के गुहा मंदिर। ये हिंदू, बौद्ध और जैन तीनों धर्मों से संबंधित है। चलिए दक्षिण भारत चलते हैं और प्रश्न नंबर 21 पढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 21 में दिया गया है चोल काल में सोने के सिक्के क्या कहलाते थे? तो चोल काल में सोनों के, सोने के जो सिक्के होते थे उन्हें क्या कहते थे ये हमें बताना है और आपके पास चार विकल्प हैं।
तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर एक, कलंजू। कलंजू सोने के सिक्कों को कहा जाता था। किसके शासनकाल में कहा जाता था? चोल वंश के शासनकाल में कहा जाता था। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने बाईसवें नंबर के प्रश्न पर। राज राजेश्वर या बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने कराया था? यह भी दक्षिण भारत की ही बात हो रही है। राज राजेश्वर या बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने कराया था? आपके पास चार विकल्प हैं। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर एक, राज राज प्रथम। राज राज प्रथम ने राज राजेश्वर या बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण कराया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। थॉमस रो और मुगल सम्राट जहांगीर की बात करते हैं। तो थॉमस रो किसके शासनकाल में आया था भैया? मुगल सम्राट जहांगीर के शासनकाल में आया था। लेकिन यहाँ पर यह पूछा जा रहा है कि थॉमस रो मुगल सम्राट जहांगीर से किस किले में मिला था? ठीक है, तो उसकी मुलाकात कहाँ पर हुई थी, किस किले में हुई थी? और आपके पास चार विकल्प हैं। तो इसमें सही रहेगा option number D, Ajmer. Ajmer के किले में थॉमस रो और मुगल सम्राट जहांगीर की मुलाकात हुई थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से किसने अकबर की धार्मिक नीति की आलोचना किया था? तो किसने अकबर की धार्मिक नीति की आलोचना किया था? ये आपके पास चार विकल्प हैं। तो चौबीसवें प्रश्न का सही जो आंसर होगा उसका आंसर है option number C, Badayuni. Badayuni ने अकबर की धार्मिक नीति की आलोचना किया था। ये सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं और किसी ना किसी परीक्षा में पूछे गए हैं, इसलिए ध्यान से सुनते रहिए, आपको सब कुछ याद हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं पच्चीसवें नंबर के प्रश्न पर। वह कौन सा स्थान है जहां अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर की मृत्यु हुई थी? ये तो आपको याद ही होना चाहिए कि अंतिम मुगल सम्राट को अंग्रेजों के द्वारा गिरफ्तार करके कहाँ भेजा गया था? रंगून भेजा गया था और इसी रंगून में इनकी मृत्यु हो गई थी। तो बहादुर शाह जफर की मृत्यु कहाँ हुई थी भैया? रंगून में हुई थी। आगे बढ़ते हैं छब्बीसवें नंबर के प्रश्न पर। पहला तुर्क सुल्तान जिसने शुद्ध अरबी के सिक्के चलवाए थे। तो पहला तुर्क सुल्तान कौन था जिसने शुद्ध अरबी के सिक्के चलवाए थे? और ये आपके पास चार विकल्प हैं। तो छब्बीसवें नंबर का जो आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर बी रहेगा, इल्तुतमिश। इल्तुतमिश ने शुद्ध अरबी के सिक्के चलवाए थे। इस चीज़ को आप जानकारी में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं सत्ताईसवें नंबर के प्रश्न पे। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ पर स्थानांतरित किया था? यहाँ पर थोड़ा मिसप्रिंट है, इसको आप पढ़ लीजिएगा। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से स्थानांतरित किया था और कहाँ पर किया था ये आपको बताना है। आपके पास चार विकल्प हैं। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, देवगिरी, जिसे हम लोग दौलताबाद भी कहते हैं। तो दिल्ली से दौलताबाद मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी को स्थानांतरित किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अट्ठाईसवें नंबर के प्रश्न पर।
आगरा को दिल्ली सल्तनत की राजधानी किसने बनाया था? ये जो राजधानी वाले प्रश्न होते हैं ना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न होते हैं। तो अट्ठाईसवें नंबर में यही पूछा जा रहा है, आगरा को दिल्ली सल्तनत की राजधानी किसने बनाया था? तो आप विकल्प ध्यान से देख लीजिए। इसमें सही आंसर रहेगा option number C, Sikandar Lodi. Sikandar Lodi ने आगरा को दिल्ली सल्तनत की राजधानी बनाया था। आगे बढ़ते हैं उनतीसवें नंबर के प्रश्न पर। मकबरा निर्माण शैली का जन्मदाता किसे माना जाता है? मकबरा निर्माण शैली, ये सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, तो उनतीसवें नंबर में आपको बताना है मकबरा निर्माण शैली का जन्मदाता किसे माना जाता है। उनतीसवें नंबर का ऑप्शन रहेगा option number B, Iltutmish. Iltutmish को मकबरा निर्माण शैली का जन्मदाता माना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं तीसवें नंबर के प्रश्न पर, और दक्षिण भारत की ही हम लोग बात करते हैं। तो दक्षिण भारत में एक प्रसिद्ध राजा थे जिनका नाम है कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय ने अपनी एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम है आमुक्त्या माल्यद। तो आमुक्त्या माल्यद किस भाषा में लिखी गई थी, यही आपको बताना है। आमुक्त्या माल्यद किस भाषा में लिखी गई थी? तो तीसवें नंबर का जो प्रश्न है उसका आंसर रहेगा तेलुगु। आमुक्त्या माल्यद तेलुगु भाषा में लिखी गई थी। किसने लिखा था? कृष्णदेव राय के द्वारा लिखा गया था। आगे बढ़ते हैं इकतीसवें नंबर के प्रश्न पर। रुद्र संप्रदाय के संस्थापक कौन हैं? ये जो जितने संप्रदाय होते हैं इनके जो संस्थापक होते हैं उनका नाम आप जरूर रट लीजिएगा। और यहाँ इकतीसवें नंबर में पूछा जा रहा है रुद्र संप्रदाय के संस्थापक कौन हैं? तो इसका सही आंसर रहेगा विष्णु स्वामी। विष्णु स्वामी रुद्र संप्रदाय के संस्थापक हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अपने बत्तीसवें नंबर के प्रश्न पर। बत्तीसवें नंबर के प्रश्न में कहा जा रहा है हजरत आ आला, हजरत ए आला की उपाधि किसने धारण किया था? ये मध्यकालीन भारत की बात हो रही है। हजरत ए आला की उपाधि किसने धारण किया था? और यहाँ पर आपके पास चार विकल्प हैं। तो इसका आंसर रहेगा option number B, Sher Shah. Sher Shah ने हजरत ए आला की उपाधि को धारण किया था। तो आज के लिए हम बल, हम लोग बस इतने ही प्रश्न रखते हैं। इसके आगे के प्रश्नों को हम लोग अपने अगले लेक्चर में सॉल्व करेंगे। वीडियो छोटी बनाते हैं जिससे सभी लोग इसको देख सकें। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले किसी लेक्चर में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।